हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Do-InMinutes में। आज की इस वीडियो में हम आपको एक सर्विस की वीडियो लेकर आए हैं। आप लोग भी hydraulic disc brakes purchase करते होंगे कुछ इस टाइप का। ये देखिए ब्रेक्स, ऐसे क्वालिटी वाइज बात की जाए, ये देखिए ब्रेक्स यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं। क्वालिटी वाइज बात की जाए तो ब्रेक की क्वालिटी काफी बढ़िया यहाँ पर रहती है, लेकिन फिर भी एक टाइम आता है, एक पीरियड आता है, यूज करने के बाद क्या का ब्रेक का जो फ्लूइड है वो या तो गिर जाता है या खत्म हो जाता है या फिर उसको आपको सर्विस करना पड़ता है। एक जो सबसे ज्यादा यूज होने वाला प्रोसेस होता है उसको कहते हैं ब्लीडिंग। उस ब्लीडिंग प्रोसेस में एक्चुअली आपको hydraulic disc brake में ऑयल बाहर से डालना पड़ता है, यानी कुछ एक्स्ट्रा ऑयल आपको ऐड करना पड़ता है। ऑयल आप चाहे तो इस टाइप कुछ नीडल्स में भी ले सकते हैं। ऑयल लीजिएगा, उसके बाद आपको hydraulic brakes में डालकर अंदर इंसर्ट करना पड़ेगा। यानी बाहर से प्रेशर लगाएंगे, इसके अंदर जो तेल कम हो गई या फिर तेल खराब हो गई है, खराब के कंडीशन में चेंज करना पड़ता है, कम वाले कंडीशन में हमको ब्लीड करना पड़ता है। तो ये कॉमन प्रॉब्लम हो गया। ब्रेक्स खरीद लेते हैं, उसमें पावर नहीं है। एक्चुअली ब्रेक तो आप लोग ले लेते हैं, अपने साइकिल में लगाने के बाद ब्लीडिंग करना पड़ता है। बहुत लोग में क्या होता है कि ज्यादा पावर हो जाता है, किसी में कम पावर होता है, तो आपको अपने अकॉर्डिंग भी करना होता है और साइकिल के अकॉर्डिंग भी कर जाना होता है। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको इसको ब्लीड कर कर दिखाएंगे, इसकी जो कंडीशन है, इसमें का तेल खत्म हो चुका है, खराब हो चुका है या फिर कम है, वो आप वीडियो में बने रहिएगा, अभी हम आपको दिखाएंगे। अभी इसकी कंडीशन हम आपको थोड़ा सा यहाँ पे दिखाना चाहिए। जैसे हम लोग ब्रेक को, ये रहा इसका ब्रेक का लीवर है और ये हमारा ब्रेक का जो, जो भी बोल सकते हैं कैलिपर, जिसके अंदर आपको एक्चुअली में रोटर लगाना होता है यहाँ पर। और जैसे हम इसको प्रेस कर रहे हैं यहाँ पर, ये देख लीजिए, तो जो हमारा कैलिपर है उसके अंदर मूवमेंट ही नहीं हो रहा है। यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं, ये देखिए थोड़ा भी मूवमेंट नहीं हो रहा है। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाएंगे। बस आपको लेना होगा एक Shimano का मिनरल ऑयल, ये आपको लगभग निन्यानवे रुपए का मिल जाएगा, पांच एम एल, उससे हमारा काम है जो पूरा हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं इसको सर्विस करना। देखिए क्या क्या चीज़ आपको ले लेना है। सबसे पहले ये देखिए कुछ टिश्यू पेपर ले लिए हैं क्योंकि ऑयल गिरेगा पोंछ लेंगे उससे, यानी वाइप कर लेंगे। ये है Shimano का मिनरल ऑयल, एक नीडल निन्यानवे रुपये का आता है। एक एलन की ले लेना है, आप अपने अकॉर्डिंग लीजिएगा जो भी आपके साइज उसमें फिट होगा। उसके बाद देखिए प्रॉब्लम यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं। ये कैलिपर हमारा देख लीजिए, ये सामने से कैलिपर दिख रहा है, इसमें कोई भी मूवमेंट नहीं होगा, आपको मैं यहाँ से दिखा देता है। ये देखिए कोई भी मूवमेंट नहीं हो रहा है इसमें। अब इसके अंदर क्या है, तेल है, कम है या फिर पूरा गिर गया है, ये मुझे भी नहीं पता है। तो अभी हम लोग खोलेंगे इसको, देखेंगे। यही प्रॉब्लम आता है, नॉर्मल प्रॉब्लम है बिल्कुल। जो लोग कभी हाइड्रोलिक ब्रेक नहीं यूज़ किए हैं या फिर फर्स्ट टाइम में बहुत लोगों के पास ऐसा हो जाता है, पैनिक हो जाते हैं। पैनिक नहीं होने वाला बात है, खोल के देखेंगे सर्विस होगा या फिर नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारा इसमें कॉम्प्लिकेट कॉम्प्लिकेटेड कुछ कुछ पार्ट्स हो जाता है, थोड़ा सा प्रॉब्लम आ जाता है। तो कोई बात नहीं, इसको खोलेंगे। ये रहा मिनरल ऑयल। तो सबसे पहले हम लोग इसमें ब्लीडिंग का प्रोसेस करते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो हम देखिए पूरा इसके अंदर का ऑयल का ये कंटेनर है, इसी के अंदर ऑयल रहता है। तो मुझे देखने में लग रहा है कि ऑलमोस्ट इसके अंदर पूरा ख़त्म ही हो गया थोड़ा सा। तो चलिए यहाँ पे इसको डाल देते हैं, कोई बात नहीं है। तो ऑयल हम लोग इसके अंदर रिफिलिंग करना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर ये देखिए ऑयल दे रहे हैं, ये देखिए तेल जा रहा है सिरिंज से, नीडल की मदद से ऐसा करके हम इसमें देते हैं, तब आपको थोड़ा सा अच्छे तरीके से दिखेगा। ये देखिए नीडल से तेल गया इसके अंदर, और तेल कंटिन्यूअसली आपको काफ़ी ज़्यादा लगता है इसके अंदर तेल ख़त्म हो गया है। ये देखिए अब इससे फ्लो ऊपर तक आ गया, यहाँ पर दिख रहा होगा आपको। ये देखिए तेल आपका ऊपर तक आ गया। अब इसके अंदर हम लोग तेल को डालेंगे, तो कुछ नहीं करना, बस ऐसे आप जैसे ही प्रेस करेंगे, ये देखिए बबल निकला था अभी, आपको दिखा होगा। ये देखिए बबल निकला और ये देखिए तेल अंदर की तरफ चला गया, कंटेनर में चला गया। फिर से वही करेंगे, इसके अंदर नीडल डालेंगे, ये देखिए चला गया तेल। फिर इसको ऐसे दबाएंगे, फिर देखिए अंदर चला गया पूरा तेल इसके अंदर का। ऑलमोस्ट हमको लगता है कि ख़त्म हो गया था, इसलिए पावर नहीं आ रहा था, या फिर गिर गया होगा। बहुत सारा लोग से भी प्रॉब्लम आता है, गिर जाता है। देखिए तेल इसके अंदर जा ही रहा है कंटिन्यूअसली। वही सेम प्रोसेस करेंगे, अभी प्रेस करते जाएंगे, तेल डालते रहेंगे। अब मुझे फील हो रहा है कि थोड़ा थोड़ा सा इसके अंदर पावर आ रहा है। अब अगर तेल नहीं जा रहा तो थोड़ा सा कंटेनर को लोग लेफ्ट से राइट ट्विस्ट करेंगे, तो ये देखिए तेल अंदर पूरा चला गया। फिर इसको हल्का सा फ्लिप करेंगे इधर, फिर हल्का सा ऐसे, देखिए तेल अंदर चला गया। उसके बाद हल्का सा इधर प्रेस करेंगे, ये रहा, थोड़ा सा इसको ऐसे हिलाएंगे, तेल अंदर चला गया। मे भी अब शायद इधर काम भी देखिए, इधर पैड सट गया ना पूरा, क्योंकि अभी हम लोग इधर कंटिन्यूसली प्रेशर इसमें लगा रहे थे, तो ये देखिए पैड सट गया अंदर। फिर भी देख रहे हैं पावर अच्छा खासा हो गया है। पूरा तेल ही नहीं भर देना होता, हल्का सा ट्विस्ट करेंगे फिर हल्का डाल देंगे। ये देखिए हल्का इधर किए, हल्का सा इधर इधर। मुझे लगता है कि अब इनफ है इतना, ज़्यादा तेल भी नहीं डालेंगे, क्योंकि देखिए पावर यहाँ पर आपको दिखेगा, पावर का परसेंटेज यहाँ पे देख लीजिए। प्रेस कर रहे हैं तो ये देखिए इस इतना तक लग रहा है, तो इतना काफ़ी है मेरे हिसाब से देखा जाए, क्योंकि अभी इसलिए उतना काफ़ी बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे पैड सटा हुआ है पूरा। पैड को हम लोग गैप करेंगे और इसके अंदर रोटर भी जाएगा ना, तो ये और भी ज़्यादा टाइट हो जाएगा। ओह, तेल थोड़ा सा इसमें से गिरने लगा। एक बार लेफ्ट एक बार राइट करते हैं, हल्का सा और इसमें तेल ब्लीड करके, बस ये रहा हमारा ऊपर का स्क्रू। स्क्रू लगाकर इसको टाइट कर देंगे। ये देखिए ज़्यादा नहीं करेंगे, ये देखिए टाइट हो गया सिंपली। बस क्या करेंगे, टिश्यू पेपर से इसको हल्का फुल्का पोंछ देंगे, ऑयल जो था एक्स्ट्रा। देखिए कुछ भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुआ। जो हमारा रोटर था, ब्रेक्स था वो बिल्कुल रेडी हो गया। ये देखिए, देखिए पावर आ गया इसके अंदर। ये देखिए अभी हम लोग इसके गैप को ख़त्म करेंगे, तो स्क्रू ड्राइवर लेंगे, ठीक कर देंगे, तुरंत हो जाएगा। तो अब ब्लीडिंग के बाद देखा आपने, अभी इसको कर दिए थे हम लोग ने पूरी तरीके से लॉक, और यहाँ तक ये प्रेस हो रहा था। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा पावर होता है, यहाँ पर ये पूरा टच हो गया था। बहुत लोग तो न्यू भी खरीदते हैं तो पैनिक हो जाते हैं, यहाँ पर टच कुछ नहीं करना होता। ये देखिए स्क्रू ड्राइवर सिंपल था, कुछ नहीं करेंगे, स्क्रू ड्राइवर यहाँ पर रखेंगे, हल्का सा पहले ट्विस्ट करेंगे, दिख रहा होगा आपको, बगल से दिखा दें। ये देखिए हल्का सा इसको ऐसा ट्विस्ट करेंगे, ये देखिए ट्विस्ट हुआ, देखिए देखिए गैप बन रहा बना, उसके अंदर अब स्क्रू ड्राइवर डालेंगे, हल्का सा इसको देखिए ट्विस्ट करेंगे, ये देखिए, ये दिख रहा होगा आपको, ये गैप बन रहा है ना हल्का सा, ये देखिए इसी तरीके से गैप बना लेंगे। अब हमको लगता है कि हम ज़्यादा मिनरल ऑयल इसके अंदर डाल दिए हैं, गैप तो बन तो रहा है, लेकिन गैप जल्दी से, ये देखिए गैप बन तो रहा है, लेकिन गैप बिना दबाए हुए ऑटोमेटिकली क्लोज भी हो जा रहा है। इसका मतलब इसमें ज़्यादा ऑयल डाल दिए हैं, लेकिन फिर भी देखिए काम करेगा। यहाँ पे देखिए, ये देखिए, तो इसका मतलब है कि इसके अंदर हम ज़्यादा ऑयल डाल दिए हैं। तो थोड़ा सा ऑयल कम करेंगे यहाँ से, कैसे करेंगे वो भी दिखाते हैं। हल्का सा इसको ऐसे खींच देते हैं, हल्का सा, ये देखिए खुल गया। इसको ऐसा ही छोड़ देंगे, ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे। हल्का सा इसको उधर से ट्विस्ट कर लेते हैं। ये देखिए तेल थोड़ा सा गिरने लगा, यहाँ पे देखिए गैप हो गया। गैप हो जाने के बाद ज़्यादा तेल थोड़ा सा गिर गया इधर, कोई दिक्कत नहीं है, वापस इसको बंद कर देंगे। ज़्यादा तेल हो गया था, ज़्यादा तेल डालना भी नहीं चाहिए। बाकी देखिए हो गया। एक्सेस ऑयल को हम लोग पोंछ देंगे यहाँ पर। इस बात का भी ध्यान रखेंगे कि साइकिल में लगाने के बाद या एक्चुअली में ये ब्लीडिंग का प्रोसेस करना होता है। ऐसे करेंगे तो देखा कभी ज़्यादा तेल हो जाता है, कभी कम तेल हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए ये हो गया। अब ये देखिए काम करेगा, ये यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये देखिए कर रहा है ना काम बहुत अच्छे से। साइकिल में लगाएंगे थोड़ा सा एक दो बूंद और इसके अंदर जाएगा अपने साइकिल के अकॉर्डिंग, क्योंकि साइकिल में इंस्टॉल करने के बाद ब्लीड करेंगे। और यही सेम प्रोसीजर आपको भी अपने साथ करना है। आपका भी ब्रेकर ख़राब हो गया, ब्लीडिंग कर दीजिएगा, आपका पूरा प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर आपने देखा कि पूरा प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो गया, ये देखिए बहुत अच्छे तरीके से। और थोड़ा सा हाइड्रोलिक ब्रेक में होता है कि थोड़ा देर आप पंप करके रखिएगा तो इसका जो प्रेशर है ऑटोमेटिकली बन जाएगा। अभी देखिए यहाँ तक आ रहा था, ये इस एंगल तक आ रहा था, लेकिन अब देखिए अब ये ज़्यादा दीवार दब रहा होगा, थोड़ा देर इसको पंप करेंगे ना इसके अंदर प्रेशर बन जाएगा तो ये खुद ब खुद टाइट हो जाएगा। ये देखिए टाइट हो गया।
तो यही सेम प्रोसीजर कीजिएगा। हाइड्रोलिक ब्रेक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आपके पास है तो आप मुझे कमेंट कीजिए। instagram पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मेरा आईडी है DO-InMinutes के नाम पे। ये चाहे तो तेल भी आप खरीद सकते हैं। DO-InMinutes के हमारी एप्लीकेशन है, वहां पर आपको Shimano के ओरिजिनल मिनरल ऑयल्स मिल जाएगी, जो कि कुछ इस प्रकार की बोतल में आती है। आपको जितना भी नीड होगा आप नीडल के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, पूरा बॉटल आपको खरीदने की जरूरत नहीं है। चैनल पर नहीं हो या फिर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार जरूर सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर देना। चलिए मिलते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट वाली वीडियो में।